जी हाँ, नमस्कार भाई और बहनों, आप सभी लोगों का हमारे फटाफट खबरों में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों जुड़े रहें आप सभी लोग, हम आप लोगों को एक साथ कई खबरें बताते रहेंगे। आइए दोस्तों फिलहाल बताते हैं, हाई कोर्ट में हरियाणा सरकार ने कहा हम पंचायत चुनाव के लिए तैयार हैं। हरियाणा के पंचायत चुनाव में आरक्षण के प्रावधान के खिलाफ हाई कोर्ट में दायर याचिकाओं पर याची पक्ष की तरफ से जवाब दायर नहीं किया गया। कोर्ट ने याची पक्ष को कहा कि पहले वह इस मामले में अपना जवाब दायर करें, तब मामले की आगे सुनवाई होगी। दूसरी ये खबर है, हरियाणा में बुजुर्गों की हुई मौज, उम्र पूरी होते ही घर बैठे बनेगी पेंशन। हरियाणा में बुजुर्गों की मौज होने वाली है। अब बुजुर्गों को कोई पेंशन बनवाने के लिए दफ्तरों के चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि पति या पत्नी की उम्र साठ साल पूरी होने के बाद अपने आप पेंशन बन जाएगी और कर्मचारी आकर घर पर ही इनकी जानकारी देंगे। तीसरी ये खबर है, हरियाणा में कल से पूरी तरीके से खुलेंगे स्कूल और कॉलेज, स्कूलों में ऑनलाइन क्लासेस भी जारी रहेंगी। हरियाणा के स्कूल और कॉलेज कल से पूरी तरीके खुल जाएंगे। कल से क्लास एक से नौ तक के स्कूलों में को भी खोला जाएगा। चौथी ये खबर है, यूपी, हरियाणा, राजस्थान समेत इन जगहों पर आज होगी बारिश। दिल्ली एनसीआर में मौसम ने एक बार फिर से करवट ली है। राष्ट्रीय राजधानी समेत आसपास के इलाकों में बुधवार तड़के बूंदाबांदी और हल्की बारिश हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक आज बुधवार यानी 9 फरवरी को बिजली चमकने और गरज के साथ दिल्ली एनसीआर में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। सातवीं यह खबर है, पंचायत चुनाव को लेकर बड़ी खबर, अब हाई कोर्ट में इस दिन होगी सुनवाई। हरियाणा के पंचायत चुनाव में आरक्षण के प्रावधान के खिलाफ हाई कोर्ट में दायर याचिकाओं पर याची पक्ष की तरफ से जवाब दायर नहीं किया गया है। अब इस मामले की सुनवाई 21 मार्च 2022 को होगी। सातवीं ये खबर है, हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र 2 मार्च से शुरू होगा, सरकार ने इसलिए की खास तैयारी। हरियाणा सरकार को बजट विपक्ष के तरीके तीखे सवालों का सामना करना पड़ सकता है। प्राइवेट नौकरियों में आरक्षण के मुद्दे पर हरियाणा की सियासत गर्म है। आठवीं ये खबर है, हरियाणा में तेजी से चल रहा बच्चों का कोरोना वैक्सीनेशन अभियान, इतने बच्चों को लगेगी वैक्सीन। कैथल में किशोरों को कोरोना रोधी वैक्सीन लगाने का कार्य अब पूरा होने जा रहा है। जिले में कुल साठ हजार सात सौ बावन किशोरों को वैक्सीन लगने का लक्ष्य रखा गया था। अब तक उनसठ हजार दो सौ पाँच सौ छब्बीस किशोरों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। नौवीं ये खबर है, हरि गुरुग्राम, फरीदाबाद, रोहतक समेत हरियाणा में इन लोगों को हर महीने मिलेगा पच्चीस सौ रुपये। हरियाणा में रहने वाले लोगों के लिए एक अच्छी खबर आ रही है। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक गुरुग्राम, फरीदाबाद, रोहतक समेत हरियाणा में साठ साल के होने पर सभी बुजुर्गों में पच्चीस सौ रुपये प्रति माह पेंशन दिया जाएगा। तो दोस्तों जुड़े रहें आप सभी लोग हमारे फटाफट खबरों में। जिसने भी हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है वो करना मत भूलिएगा। हम आप लोगों को रोज डेली हरियाणा की एक नई खबर बताते रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।